हेलो दोस्तों, तो आज है 16 फरवरी और आप देख रहे हैं learn GK with AJ. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं करंट अफेयर्स के कुछ क्वेश्चंस के बारे में। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते से वीडियो की तरफ चलते हैं। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम जिन भी क्वेश्चंस के बारे में बात करेंगे उसे कॉमर्स एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो सकते हैं, तो आप एक भी क्वेश्चन को मिस मत कीजिएगा। दोस्तों हमारे क्वेश्चन रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट्स भी आपको बताएंगे, तो आप उनको भी अच्छे से याद करिएगा क्योंकि वो वो भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। और दोस्तों इसके साथ साथ हमने कल आपको जो भी करंट अफेयर्स पढ़ाए थे उसको एक क्विक रिवीजन भी करेंगे, जिससे आपके वो सारे क्वेश्चन फिर से रिकॉल हो जाए। तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते इसे वीडियो की तरफ चलते हैं। दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से मेरे चैनल को लाइक से सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारे हर वीडियो के अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल सके। और दोस्तों आप हमारे चैनल से यूपीएससी, एसएससी, बैंकिंग, रेलवे और ऐसे ढेर सारे एग्ज़ाम्स की तैयारी आप केवल से एक चैनल के थ्रू कर सकते हैं, तो इसको अभी सब्सक्राइब करके रख लीजिए। और दोस्तों अगर आप में से किसी को भी सोलर पावर प्लांट के रिगार्डिंग कुछ भी क्वेरी हो या आपको अपने घर, school, college, hospitals, factories, industries या कहीं पे भी सोलर पावर प्लांट लगवाना हो तो आप स्क्रीन पे दिए फ़ोन नंबर पर कॉल कर सकते हैं। दोस्तों आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं और आपको हमने हमारी वेबसाइट की लिंक भी दे दी है, जहाँ पे जाके आप हमारे बारे में और भी जान सकते हैं। तो चलिए हमारे रिवीजन की तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों हमारा फर्स्ट क्वेश्चन था, हाल ही में लॉन्च अनफिनिश्ड ए मेमोयर के लेखक कौन है? तो हमारा आंसर है A Priyanka Chopra. Second question, अठारहवें बायो एशिया 2021 सम्मेलन का विषय क्या है? तो हमारा आंसर है move the needle. Next question, ISRO ने इतिहास में पहली बार अपने satellite centre U R Rao satellite केंद्र को निजी कंपनियों के लिए खोल दिया है। यह सेंटर कहाँ पर स्थित है? तो हमारा आंसर है बेंगलुरु में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 13 फरवरी 2021 को किस विषय के साथ 10वां रेड, विश्व रेडियो दिवस मनाया गया है? तो हमारा आंसर है new world new radio. Next question, हाल ही में किसने turn around India 2020 surmounting past legacy नामक पुस्तक लॉन्च किया है? तो हमारा आंसर है जुएल ओरम। दोस्तों यह पुस्तक आर पी गुप्ता द्वारा रचित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 14 फरवरी 2021 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किस बंदरगाह पर अंतर्राष्ट्रीय क्रूज टर्मिनल सागरिका का उद्घाटन किया है? तो हमारा आंसर है कोचीन बंदरगाह पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, कार्मिक लोक शिकायत और पेंशन मंत्रालय ने पारिवारिक पेंशन के लिए अधिकतम सीमा पैंतालीस हज़ार रुपये से बढ़ाकर कितना कर दिया है? तो हमारा आंसर है 1,25,000 प्रति माह। नेक्स्ट क्वेश्चन, टोक्यो ओलंपिक 2020 के प्रमुख कौन है जिन्होंने इस्तीफा दे दिया है? तो हमारा आंसर है योशिरो मोरी। और दोस्तों अगर इन, आपको इन सब क्वेश्चंस के बारे में डिटेल में जानना है तो आप हमारा कल का वीडियो तो देख सकते ही हैं।
तो दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, टोक्यो ओलंपिक 2020 के प्रमुख कौन हैं जिन्होंने इस्तीफा दे दिया है? तो दोस्तों ये है योशिरो मोरी। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में स्वावलंबन सशक्त मेगा अभियान भारत में के महिला उद्यमियों के परिसंची और डब्ल्यू ई और किसके द्वारा शुरू किया गया है? तो हमारा आंसर है भारतीय लघु उद्योग विकास केंद्र बैंक यानी सिडबी के बीच। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन के महानिदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? तो हमारा आंसर है अजय माथुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस कंपनी ने अनमोल भारत अभियान की शुरुआत की है? तो हमारा आंसर है मास्टर कार्ड ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टाटा मोटर्स इंडिया के नए प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी एमडी और सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? तो हमारा आंसर है मार्क लिस्टोसेला। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन हमारे रिवीजन का, 10 से 12 फरवरी 2021 के बीच Indian national cartographic association INCA की 40वीं अंतर्राष्ट्रीय कांग्रेस कहाँ आयोजित की गई थी? तो हमारा आंसर है कोलकाता में। तो चलिए दोस्तों, अब यहाँ पे हमारा जो Current Affairs का रिवीजन है वो कंप्लीट होता है। अब हम हमारे आज के जो Current Affairs है उसकी तरफ बढ़ते हैं। तो दोस्तों हमारा आज का फर्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत सरकार ने किस देश को खाद्य ज़रूरत पूरा करने के लिए 2000 मौद्रिक टन चावल उपहार स्वरूप दिया है? तो दोस्तों हाल ही में भारत सरकार ने सीरिया देश को खाद्य ज़रूरत पूरा करने के लिए 2000 मौद्रिक टन चावल उपहार स्वरूप दिया है। तो हमारा सी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों इसके अच्छे पॉइंट जानते हैं। दोस्तों सीरिया की राजधानी क्या है? सीरिया की बात हो रही तो सीरिया की राजधानी है दमस्कम, दमस्कस। रा, राष्ट्रपति इसके बशर अल असद, प्रधानमंत्री हुसैन अर्नोस, संसद है मजलिस अल शाब पीपल्स असेंबली, मुद्रा है पाउंड। तो चलिए दोस्तों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। तो दोस्तों हमारा सेकंड क्वेश्चन है, आर्सेलर मित्तल के नए सीईओ कौन नियुक्त हुए हैं? तो दोस्तों आर्सेलर मित्तल के नए सीईओ आदित्य मित्तल नियुक्त हुए हैं। तो हमारा ए ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों इसका अचीवमेंट जानते हैं। दोस्तों आर्सेलर मित्तल की बात हो जिसके बारे में थोड़ा जानते हैं, इसका मुख्यालय है, इसकी स्थापना हुई थी 2006 में, इसका मुख्यालय है लग्जमबर्ग सिटी में। तो चलिए दोस्तों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कूच बिहार में जनसभा के दौरान पैरामिलिट्री फोर्स में किस नाम से नई बटालियन बनाने की घोषणा की है? तो दोस्तों केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह ने कूच बिहार ने में जनसभा के दौरान पैरामिलिट्री फोर्स को नारायणी सेना के नाम से नई बटालियन बनाने की घोषणा की है। तो हमारा बी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं।
तो दोस्तों हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा में विपक्ष के लिए के नए नेता के रूप में किसे नामित किया गया है? तो दोस्तों राज्यसभा में विपक्ष नेता, विपक्ष के नए नेता के रूप में मल्लिकार्जुन खड़गे को नियुक्त किया गया है। तो हमारा डी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों इसके आंसर पर जानते हैं। और दोस्तों राज्यसभा की बात हो रही है तो राज्यसभा के चेयरमैन कौन है? वेंकैया नायडू। राज्यसभा के डिप्टी चेयरमैन कौन है? हरिवंश नारायण। दोस्तों इसके बारे में एक फैक्ट है कि जो इंडिया का वाइस प्रेसिडेंट जो भी होता है वो राज्यसभा का चेयरमैन होता है। तो दोस्तों इसके आप एक गांठ मान लीजिए कि जो भी इंडिया का वाइस प्रेसिडेंट होगा वो इसका चेयरमैन होगा। नेक्स्ट पॉइंट, राज्यसभा के महासचिव देश दीपक वर्मा। नेक्स्ट, राज्यसभा के सदन के नेता है थावरचंद गहलोत। और लास्ट है राज्यसभा के विपक्ष में उपनेता है आनंद शर्मा। और नेता अभी ऊपर हमने आपको नाम बताया मल्लिकार्जुन खड़गे। तो चलिए दोस्तों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन और शहद मिशन एन बी एच एम के लिए केंद्र सरकार ने हाल ही में कितनी धनराशि आवंटित की है? तो दोस्तों राष्ट्रीय मधुमक्खी पालन और शहद मिशन एन बी एच एम के लिए केंद्र सरकार ने हाल ही में 500 करोड़ रुपए की राशि आवंटित की है। तो हमारा सी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों इसके आंसर पर जानते हैं। दोस्तों एन बी एच एम की बात हो रही थी, इसकी फुल फॉर्म है national bee keeping and honey mission. N N B H M का उद्देश्य राष्ट्रीय मधुमक्खी बोर्ड एन बी बी के स्वीट रिवॉल्यूशन मीठी क्रांति के लक्ष्य को प्राप्त करना है। मीठी क्रांति के तहत देश में वैज्ञानिक मधुमक्खी पालन का को बढ़ावा देना और विकास करना है। पीएम मोदी ने साहिबगंज झारखंड में 16 अप्रैल 2016 को मीठी क्रांति की शुरुआत की थी। और दोस्तों केंद्रीय सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग उद्यम मंत्रालय ने मधुमक्खी पालन को, को बढ़ावा देने के लिए 13 फरवरी 2020 को अपियरे ऑन व्हील्स लॉन्च किया था। तो चलिए दोस्तों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। तो चलिए दोस्तों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, golden sparrow international film festival 2021 में किस बोर्ड ऑफ फिल्म ने चार पुरस्कार जीते हैं? तो दोस्तों golden sparrow international film festival 2021 में सीजोउ बोर्ड ऑफ फिल्म ने चार पुरस्कार जीते हैं। तो हमारा बी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों इसके आंसर फिर जानते हैं। दोस्तों सीजी फिल्म की पटकथा लेखक एवं निर्देशन किया है किसने? विशाल पी चलिहा ने। तो चलिए दोस्तों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस भारतवंशी को ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के छात्र संघ का अध्यक्ष चुना गया है? तो दोस्तों उस भारतवंशी का नाम है रश्मि सामंत। दोस्तों इन्हें अभी ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के छात्र संघ का अध्यक्ष चुना गया है। तो हमारा डी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं।
तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, तेरह फरवरी 2021 को इटली के नए प्रधानमंत्री के रूप में किसे किसने शपथ ली है? तो दोस्तों, तेरह फरवरी 2021 को इटली के नए प्रधानमंत्री के रूप में मारियो दाग्री ने शपथ ली है। तो हमारा सी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके क्वेश्चन पर जानते हैं। दोस्तों, इटली के बारे में, इटली की बात हो तो इटली के बारे में थोड़ा जानते हैं। इसकी राजधानी है रोम, राष्ट्रपति है सर्जियो मेटरेला, प्रधानमंत्री है मारियो दाग्री, जिनके बारे में अभी ऊपर बात भी करी है। संसद है पार्लियामेंट और मुद्रा है यूरो। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, वोल्वो कार्स इंडिया के नए प्रबंध निदेशक कौन नियुक्त हुए हैं? तो दोस्तों, वोल्वो कार्स इंडिया के नए प्रबंध निदेशक के रूप में ज्योति मल्होत्रा को नियुक्त किया गया है। तो हमारा बी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके क्वेश्चन पर जानते हैं। दोस्तों, वोल्वो ग्रुप की बात हो तो इसके बारे में थोड़ा कोई जो बेसिक नॉलेज है वो जानते हैं। इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्ताईस में। मुख्यालय इसका गोथेनबर्ग स्वीडन में। चेयरमैन है इसके कार्ल हेनरिक स्वानबर्ग और प्रेसिडेंट और सीईओ है मार्टिन लंडस्टैंड। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। तो दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय मत्स्य पालन मंत्री गिरिराज सिंह ने गोवा को मत्स्य पालन का केंद्र बनाने हेतु कितने करोड़ रुपए के निवेश की घोषणा की है? तो दोस्तों, केंद्रीय मत्स्य पालन मंत्री गिरी गिरिराज सिंह ने गोवा को मत्स्य पालन का केंद्र बनाने हेतु 400 करोड़ रुपए की रुपए के निवेश की घोषणा की है। तो हमारा सी ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके क्वेश्चन पर जानते हैं। अब दोस्तों, गोवा की बात हो तो गोवा के बारे में आपको थोड़ी एक बेसिक नॉलेज दे दें। इसका गठन हुआ था तीस मई उन्नीस सौ सत्तासी को। राजधानी इसकी पणजी, मुख्यमंत्री है प्रमोद सावंत, राज्यपाल है भगत सिंह कोश्यारी, मुख्य न्यायाधीश है दीपकर दत्त जो मुंबई उच्च न्यायालय के न्यायाधीश है। जिला है, जिले हैं इसके दो, निर्वाचन सीट है इसकी लोकसभा की दो, राज्यसभा की एक और विधानसभा की चालीस। राज्य, राजकीय चिन्ह है इसके, राजकीय पशु जो है इसका गौर, राजकीय पक्षी है बुलबुल, राजकीय वृक्ष है मत्ती। लोक नृत्य है इसके देख, देखनी, ढालो, फुगदी, मंडो या मांडी, खोल, जागोर, ढकनी तथा लैंप डांस। तो चलिए दोस्तों, और इसके बारे में थोड़ा जानते हैं। इसके राष्ट्रीय उद्यान है भगवान महावीर जो मोल्लेम में है, मोल, इसको राष्ट्रीय उद्यान है ये एक अभ्यारण्य है इसके बोडला वन्यजीव अभ्यारण्य, चोरवा जो डॉक्टर सलीम अली के नाम से है या फिर उन्होंने बनवाया था वन्यजीव अभ्यारण्य तथा नेत्रावली वन्यजीव अभ्यारण्य। आधिकारिक भाषा है इसकी कोंकणी। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं।
तो दोस्तों, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस राज्य की कैबिनेट ने रिवॉर्ड परियोजना के को मंजूरी दी है? तो दोस्तों, निम्न में से ओडिशा राज्य के कैबिनेट ने रिवार्ड परियोजना को मंजूरी दी है। तो हमारा ए ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके आंसर पर जानते हैं। दोस्तों, अब ये रिवार्ड की बात हो रही है तो रिवॉर्ड के बारे में थोड़ा जानते हैं, इसकी फुल फॉर्म क्या है। Rejuvenating watersheds for agriculture resilience through innovative development. इस परियोजना की अनुमानित लागत 500 करोड़ रुपए है, जिसमें विश्व बैंक साढ़े तीन सौ करोड़ रुपए ऋण सहायता प्रदान करेगा। इस छः वर्षीय परियोजना को 1 अप्रैल 2021 से शुरू किया जाएगा। तो दोस्तों, ओडिशा की बात हो रही है तो ओडिशा लेटेस्ट महत्वपूर्ण करंट अफेयर जानते हैं। भुवनेश्वर में कोविड योद्धा स्मारक की घोषणा की गई है। 21 जनवरी से 4 फरवरी तक भुवनेश्वर में वार्षिक तोशाली राष्ट्रीय शिल्प मेला संपन्न हुआ है। कटक में नेताजी बस टर्मिनल की आधारशिला रखी गई है। 2023 में भुवनेश्वर और राउरकेला में मेंस हॉकी विश्व कप आयोजित किया जाएगा। सरकारी भूमि की सुरक्षा के लिए अंतरिक्ष प्रौद्योगिकी और कृत्रिम बुद्धिमत्ता का उपयोग करने वाला भारत का पहला राज्य है कौन बना है? और ओडिशा। इसके लिए बी एल यू आई एस यानी Bhubaneswar land use intelligence system launch हुआ है। तो चलिए दोस्तों, हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय वाणिज्य और उद्योग महासंघ एफ आई सी सी आई के स्पोर्ट्स कमेटी के चेयरमैन दोबारा से कौन नियुक्त हुए हैं? तो दोस्तों, भारतीय वाणिज्य और उद्योग महासंघ एफ आई सी सी आई के स्पोर्ट्स कमेटी के चेयरमैन दोबारा संजोग गुप्ता नियुक्त हुए हैं। तो हमारा ए ऑप्शन सही है। तो चलिए दोस्तों, इसके क्वेश्चन पर जानते हैं। तो दोस्तों, एफ आई सी सी आई की फुल फॉर्म के बारे में जानें। F federation of Indian chambers of commerce and industry. इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ सत्ताईस में। मुख्यालय इसका नई दिल्ली में। प्रेसिडेंट इसके उदय शंकर और महासचिव दिलीप चेनॉय। अब दोस्तों, पिछले वीडियो में हमने आपसे दो क्वेश्चन पूछे थे दोस्तों, जिनका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में देना था। और दोस्तों, आ, अब हम आपको उन दो क्वेश्चंस का आंसर बताएंगे दोस्तों, और आपको ऐसे दो क्वेश्चन और नए पूछेंगे जिसका आपको आंसर कमेंट बॉक्स में देना होगा। दोस्तों, वो दो क्वेश्चन आपके लिटरेचर से रिलेटेड हो सकते हैं, आपके आर्ट से रिलेटेड हो सकते हैं, आपकी साइंस से रिलेटेड हो सकते हैं, आपके जीके से रिलेटेड हो सकते हैं, आपके हिस्ट्री से रिलेटेड हो सकते हैं, आपके जियोग्राफी से रिलेटेड हो सकते हैं। दोस्तों, किसी फील्ड से आपके क्वेश्चन हो सकते हैं और वो संपूर्ण नॉलेज हम आपको इसी वीडियो में देंगे। तो दोस्तों, हम आपसे अब पहले दो क्वेश्चन का जो आंसर है वो बताएंगे और उसके बाद दो क्वेश्चन पूछेंगे। तो हमारे पहले जो आंसर वाली, जो पिछले क्विज का आंसर हम आपको देंगे उसके तरफ बढ़ते हैं।
तो दोस्तों पिछले क्विज का आंसर के बारे में फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कौन सा है? तो हमारा आंसर है सी कन्याकुमारी, यानी भारत की मुख्य भूमि का दक्षिणतम बिंदु कन्याकुमारी है। तो हमारा सी ऑप्शन सही है। अब दोस्तों हमने बोला था आपका ज्योग्राफी से रिलेटेड भी हो सकता है, तो ये ज्योग्राफी से रिलेटेड ही क्वेश्चन है और सेकंड आपका दूसरे से रिलेटेड है। अब दोस्तों सेकंड क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा राज्य पश्चिम बंगाल से अपनी सीमा शेयर करता है? तो दोस्तों निम्न में से असम राज्य पश्चिम बंगाल से अपनी सीमा शेयर करता है, तो हमारा डी ऑप्शन सही है। दोस्तों अब ये भी ज्योग्राफी रिलेटेड आपका क्वेश्चन है। अब दोस्तों हम चलते हैं हमारे आज की जो क्विज है उसकी तरफ। दोस्तों उसमें आपके अलग-अलग टाइप के क्वेश्चन हो सकते हैं, आपके साइंस से रिलेटेड। दोस्तों आपको उसके बारे में जो भी आपको पता है, आपको उसको जितना भी आपको उस क्वेश्चन के बारे में डिटेल एक्सप्लेनेशन भी अगर आपको पता है तो आप उसके पूरे कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए दोस्तों, क्योंकि आप जितना लिख देते हैं उतना आपको लॉन्ग टर्म तक याद रहता है। क्योंकि दोस्तों अगर आप ऐसे मन में सोचते हैं कि बाद में कर लेंगे बाद में कर लेंगे, तो दोस्तों उससे आपको ज़्यादा टाइम तक याद नहीं रहता है। तो हमारे आज के क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अब दोस्तों हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, भारत में वर्तमान में कितने केंद्र शासित प्रदेश यानी यूनियन टेरिटरीज है? तो दोस्तों आपके ऑप्शन है ए छः, बी सात, सी आठ और डी नौ। दोस्तों अभी 370 के क्लास रिलेटेड बात को याद में रख के दोस्तों आप इसका आंसर दीजिएगा और आपको इसके बाद जितना पता है उतना कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। दोस्तों अगर आपको इसका आंसर पता है कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन है, म्यांमार भारत के कितने राज्यों से सीमा शेयर करता है? तो दोस्तों आपके ऑप्शंस है ए पाँच, बी चार, सी तीन और डी छः। और दोस्तों अगर आपको इसमें इसे भी आंसर पता है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा। और दोस्तों इसी के साथ हमारा आज का वीडियो यहीं ख़त्म होता है। आपको वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगा तो हमारे वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि हमारे हर वीडियो के अपडेट्स आपको सबसे पहले मिल सके। दोस्तों आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए ताकि आपके फ्रेंड्स, फैमिली मेम्बर्स या रिलेटिव्स को भी करंट अफेयर्स की नॉलेज हो सके। और दोस्तों ये बहुत ही नॉलेजेबल टॉपिक है जो आपके हर कॉम्पिटिशन एग्ज़ाम में काम आता है। तो दोस्तों इससे आपके फ्रेंड्स और रिलेटिव्स की भी बहुत मदद होगी। तो दोस्तों लास्ट में इतना कहना चाहता हूँ, अगर आप में से किसी को भी सोलर पावर प्लांट के रिगार्डिंग कुछ भी क्वेरी हो या आपको अपने घर, school, college, hospitals, factories, industries या कहीं पे भी, चाहे वो कॉमर्शियल हो या रेसिडेंशियल हो, दोस्तों आपको कहीं वहाँ पे सोलर पावर प्लांट लगवाना हो तो आपको दोस्तों हमने ऊपर एक आपको पूरा चार्ट दे रखा है दोस्तों, उसके अंदर आपको फ़ोन नंबर, ईमेल और वेबसाइट वगैरह का एड्रेस सब दे रखा है दोस्तों, उससे आप हमारे को कांटेक्ट कर सकते हैं और दोस्तों आप हमारे बारे में और भी जान सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।